हुगली में वोटिंग के दौरान हंगामा, BJP प्रत्याशी लॉकेट चटर्जी की गाड़ी पर हमला। हुगली में BJP नेता लॉकेट चटर्जी की कार पर हुआ हमला, मीडिया की गाड़ी में भी तोड़फोड़। bengal विधानसभा चुनाव के चौथे चरण में हिंसा के बीच सुबह 10 बजे तक पंद्रह दशमलव आठ पाँच फीसद मतदान हुए। मतदान के दौरान कई जगहों से हिंसा की खबर आ रही है। हुगली से भाजपा सांसद व chinsurah से पार्टी प्रत्याशी लॉकेट चटर्जी की गाड़ी पर हमले की खबर है। पश्चिम bengal के हुगली में BJP नेता लॉकेट चटर्जी की कार पर हमला किया गया। इस दौरान स्थानीय लोगों ने लॉकेट चटर्जी को बैक के नारे लगाए। लॉकेट चटर्जी की गाड़ी के शीशे तोड़ दिए गए हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, आक्रोशित लोगों ने हुगली में पश्चिम bengal विधानसभा चुनाव को कवर कर रहे मीडिया की गाड़ियों पर भी हमला किया और तोड़फोड़ की है। हमले की तस्वीरें भी सामने आई हैं। लॉकेट चटर्जी पर हुगली के मतदान केंद्र छियासठ के आसपास हमला किया गया। सुरक्षा बलों इलाकों में हालत पर नजर बनाए हुए हैं। बताया जा रहा है कि लॉकेट चटर्जी जैसे ही छियासठ नंबर बूथ पहुंची, उन्होंने आरोप लगाया कि टीएमसी समर्थक वोटिंग में घपला कर रहे हैं। इसके बाद वे बूथ से बाहर आईं। उनके बाहर आते ही टीएमसी समर्थकों ने उनके खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। लॉकेट चटर्जी का कहना है कि उन्होंने टीएमसी की महिलाओं को गलत वोटिंग करते हुए पकड़ा लिया गया, इसलिए उनके ऊपर हमला किया गया है। बूथ के बाहर मौजूद भीड़ को हटाने के लिए सुरक्षा बलों को लाठीचार्ज करना पड़ा। लॉकेट की गाड़ी को कुछ लोगों ने घेर लिया था, जिसके बाद सुरक्षा बलों को लाठीचार्ज करना पड़ा, जिसके बाद भीड़ को हटाया जा सका। बता दें कि चैटर्जी हुगली से सांसद हैं। लॉकेट चटर्जी के सामने टीएमसी के ऑफिस लॉकेट चटर्जी के सामने टीएमसी की आसिफ मजूमदार चुनाव लड़ रही हैं। BJP ने इस हमले के पीछे टीएमसी को जिम्मेदार ठहराया है। बता दें कि bengal में चौथे चरण के मतदान में कई जगहों पर हिंसा की घटनाएं सामने आई हैं। birbhum में बम बरामद किए गए हैं, जिसे पुलिस ने नष्ट किया। cooch behar में भी टीएमसी और BJP के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प की घटना भी सामने आई है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।